दिखे, हिंदे में एक शब्ध है, विश्व लें इस तोड़े में वीश्व को इंगलीश में क्या बोलते है और हिंदे में क्या आर्थ और मतलब होता है दोनों में जानेंगे, इक्जांपल से, sentences में यूज करके आचितरा से समझेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं वेश्व का क्या आर्थ होता है क्या मतलब होता है देखिए वेश्व का मतलब होता है इंदी में जग या जगत जहां जहां संसार दुनिया लोक भूमंडल धरती धरा प्रहांड जमीन पिर्थवी का वो खंड जिसमे जीव निवास करते हैं, पूरा का पूरा विश्व कहलाता है English में विश्व का मतलब होता है World, Universe, Cosmos, Earth, Jue Sphere, Land, Planet, Globe, Sphere People everywhere is called wish, the whole world and it is even above English में इसके शब्द हो सकते हैं विश्व के Example से sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से जैसे बोलेंगे आम भोलताल में तो इस तरह से शब्द को प्रियोग करेंगे कि विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकाले कौन सा है मतलब विश्व में What is the world's largest library तो library का मतलब पुस्तकाले और word का मतलब विश्व दूसरा example है चैना या तो एक विश्व शक्ती होगा या बनेगा या फिर होगा ही नहीं मतलब वा इंगलिश में China will either be a world power और it will not be तो world का मतलब विश्व दुनिया छीए निकोंट आपने विश्व शक्त को हिंदी इंगलिश में एक्सेम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है थैंक्स वर वाचिंग एजुके एर डेस्क